नमस्कार दोस्तों, जनरल लाइंस में आपका स्वागत है। ये UGC NET paper one का शिक्षण एवं शोध अभिवृत्ति से रिलेटेड क्वेश्चन पेपर है। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। और इससे पहले भी हम लोग बीस सौ इक्कीस के प्रीवियस ईयर पेपर का और बीस सौ बीस का, बीस सौ उन्नीस के कुछ पेपर सॉल्व कर चुके हैं। तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, तो उससे वहाँ पे देख सकते हैं। साथ ही हम लोग हिस्ट्री का भी कुछ प्रीवियस ईयर पेपर के क्वेश्चंस कवर अप कर रहे हैं, तो वो भी आप लोग देख सकते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके। और आइए स्टार्ट करते हैं अब। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन उच्च संज्ञानात्मक अधिगम परिणाम का उदाहरण है? तो उच्च संज्ञानात्मक अधिगम का क्या होगा? अवधारणाओं एवं अमूर्तों का अधिगम। कोई भी जैसे हाईएस्ट या उच्चतम वाली चीज़ होती है ना, तो अमूर्त में, मूर्त से अमूर्त की ओर जाते हैं हम लोग। तो अवधारणाओं या अमूर्तों का अधिगम क्या होता है? अवधारणाओं या अमूर्तों का अधिगम उच्च संज्ञानात्मक अधिगम परिणाम का उदाहरण है। यही संज्ञानात्मक क्षमताएं बालक के अधिगम विकास क्रम में उसके द्वारा बाह्य जगत, वातावरण और उसमें विद्यमान उद्दीपकों के प्रति अनुक्रिया करने में तथा समायोजन स्थापित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। यह अधिगम मानसिक प्रक्रियाओं के रूप में भी कार्य करता है, जो मानव व्यवहार तथा वातावरण में मध्यस्थ की भूमिका निभाता है। इस तरह हम देखते हैं कि सूचनाओं के संबंध में निर्णय लेने, समस्या समाधान करने और संप्रेषण आदि से संबंधित उपयोगों में शामिल मानसिक प्रक्रियाएं उच्च संज्ञानात्मक अधिगम को प्रदर्शित करती हैं। अगला है, निम्नलिखित में से कौन प्रभावी अधिगम में योगदान देने वाला मुख्य व्यवहार है? तो प्रभावी अधिगम में क्या होगा? सोपानिक प्रस्तुति द्वारा तार्किक क्रम में अवधारणाओं की व्याख्या करना होगा इसमें ना। क्या होगा? सोपानिक प्रस्तुति द्वारा तार्किक क्रम में अवधारणाओं की व्याख्या करना होगा। ये क्या होता है? ये प्रभावी अधिगम होता है। सोपानिक प्रस्तुति द्वारा तार्किक क्रम में अवधारणाओं की व्याख्या करना प्रभावी अधिगम में योगदान देने वाला मुख्य व्यवहार है। वस्तुतः शिक्षण तभी प्रभावी माना जाता है जब छात्र, शिक्षक तथा पाठ्यक्रम तीनों में अंतःक्रिया होती है। यह व्यवहार तब विकसित होता है जब बालकों को मुक्त वातावरण प्रदान किया जाए और सहयोगात्मक शिक्षण की ओर बढ़ाया जाए। किसी विषय की समझ विकसित करने के लिए सर्वप्रथम बच्चों के सम्मुख संपूर्ण विषय वस्तु को ना रखकर एक नियत क्रम में तथा तार्किक रूप से अवधारणाओं को स्पष्ट करते हुए उसे उदाहरणों के माध्यम से प्रस्तुत करना चाहिए। <clears throat> अगला है, ऑनलाइन कक्षा के माध्यम से प्रत्यक्ष भागीदारी एवं अंतःक्रिया को प्रोत्साहित करने वाले अनुदेशन कहलाते हैं। क्या इसमें प्रत्यक्ष भागीदारी और अंतःक्रिया, तो ये समकालिक अनुदेशन में आते हैं। क्या होता है ये? समकालिक अनुदेशन में आता है, ठीक है।
तो इसमें क्या होता है, समकालिक अनुदेशन ऑनलाइन कक्षा के माध्यम से प्रत्यक्ष भागीदारी एवं अंतःक्रिया को प्रोत्साहित करने वाला अनुदेशन है। अनुदेशन प्रणाली में एक समय में अर्थात अधिगमकर्ता और अधिगम दाता अलग-अलग स्थानों से एक ही समय में एक दूसरे से परस्पर जुड़कर अधिगमकर्ता से सवालों का तत्काल पूछ पाते हैं, जिससे समस्या का समाधान हो जाता है। समकालिक अनुदेशन के कुछ उदाहरणों में audio, video conferencing, live chat, आवासीय कक्षा, वेबिनार आदि शामिल है। मूल्यांकन योजना के अवयव क्या हैं? तो मूल्यांकन योजना में क्या क्या आएगा? उद्देश्य आएगा, संसाधन आएगा, विश्लेषण आएगा, लेकिन प्राधिकरण नहीं आएगा। क्या जाता है इसमें? मूल्यांकन में उद्देश्य, विश्लेषण और संसाधन आएंगे। क्या होता है इसमें? मूल्यांकन योजना के अवयव उद्देश्य, संसाधन और तथा विश्लेषण है। मूल्यांकन एक सतत प्रक्रिया है जो शिक्षा की संपूर्ण प्रणाली का एक आवश्यक अंग है और शिक्षा के उद्देश्यों के साथ पूर्णतः संबंधित भी है। वंचित दशाओं में छात्रों के विकास के संबंध में प्रमाण एकत्रित करना मूल्यांकन का साधन है। ध्यातव्य है कि मूल्यांकन योजना किसी शैक्षिक परियोजना का महत्वपूर्ण हिस्सा होती है, जिसकी योजना, जिसका योजना की सफलता और प्रभाविता निर्धारित करने में महत्वपूर्ण योगदान होता है। इसके मूलतः आठ तत्व हैं: उद्देश्य, संसाधन, विश्लेषण, साक्ष्य, डेटा एकत्रीकरण, विवरण देना, मुद्दे एवं दर्शक इत्यादि। अगला है, किस प्रकार के मूल्यांकन में अधिगमकर्ता की कमियों एवं कठिनाइयों की पहचान पर बल दिया जाता है? तो कमियां और कठिनाइयों को पहचान किसमें होगा? नैदानिक में। जब निदान करना होता है तो हम लोग सामने वाले की कमियां भी देखते हैं और कठिनाइयाँ भी देखते हैं क्या है उस कारण की। तो नैदानिक मूल्यांकन में अधिगमकर्ता की कमियों और कठिनाइयों की पहचान पर बल दिया जाता है। वस्तुतः निष्पत्ति परीक्षणों द्वारा बालकों की शैक्षिक योग्यता का परीक्षण मापन किया जाता है। सरल शब्दों में छात्रों ने किसी विषय से संबंधित पाठ्य वस्तु को कितना सीख लिया है, इसका मापन या मूल्यांकन किया जाता है। निदान, निदानात्मक मूल्यांकन के अंतर्गत छात्र की परिस्थितियों का अवलोकन करके विशिष्ट प्रभावों को ज्ञात किया जाता है। छात्र के सीखने संबंधी कठिनाई का पता लगाना और उसके ना सीख पाने के कारणों को ज्ञात करने की क्रिया भी नैदानिक मूल्यांकन के अंतर्गत आती है। स्थितिक पत्रक हैं, तो स्थितिक पत्रक क्या होंगे? मुद्दों पर बल देना और स्थिति का चित्रण करना। क्या होगा? मुद्दों पर बल देना और स्थिति का चित्रण करना। इसमें क्या होता है? विभिन्न मुद्दों पर बल देने वाला साथ ही साथ स्थिति चित्रण करने वाला पत्रक स्थितिक पत्रक कह, पत्रक कहलाता है। यह वर्तमान तथ्यों, डेटा और, और अनुसंधान साहित्य का एक महत्वपूर्ण विश्लेषण है। स्थितिक पत्रक मुख्य स्थिति कथन है जो एक मुद्दे पर अपना स्पष्ट रुख प्रस्तुत करता है। वस्तुतः स्थितिक पत्रकों का उपयोग किसी विशिष्ट विशेष मुद्दे पर बल देने के लिए और उसकी स्थिति को स्पष्ट करने के लिए किया जाता है। व्यष्टि अध्ययन केस स्टडी है। केस स्टडी क्या है? आनुवांशिक एवं सूक्ष्म जैविकी से दिए गए अध्ययन नहीं, ये नहीं होगा। इसमें केस समाज विद्यमान सामाजिक राजनीतिक स्थिति पर रिपोर्ट, विषय इकाई, विषय इकाई तथा उससे संबंधित स्थितियों का गहन परीक्षण। क्या होगा?
विषय इकाई या इससे संबंधित स्थितियों का गहन परीक्षण। केस स्टडी से तात्पर्य किसी भी वस्तु स्थिति का भलीभांति परीक्षण करना, उसे गहनता से जानना। इसका बुनियादी आधार विद्यार्थी की जिज्ञासु प्रवृत्ति को माना जाता है। इस विधि में विद्यार्थी की भूमिका सक्रिय होकर स्वयं समाधान ढूँढने में होती है, जबकि अध्यापक की भूमिका विद्यार्थी को समस्या से भलीभांति परिचित कराना है। परिकल्पना है। परिकल्पना क्या है? एक निश्चित स्थापित निष्कर्ष, शोध पत्र का एक भाग, शोध पत्र का एक भाग, आंकड़ों का मूल्यांकन करने की रणनीति और व्याख्या प्रदान करने वाला एक अनंतिम कथन। तो क्या होगा? परिकल्पना क्या होगा? व्याख्या प्रदान करने वाला एक अनंतिम कथन होता है। इसमें क्या होता है? हाइपोथेसिस अनुसंधान का एक प्रमुख एवं महत्वपूर्ण सोपान है, जिसके बिना अनुसंधान उद्देश्यहीन तथा बिंदुहीन होता है। इसके अंतर्गत किसी समस्या के विश्लेषण और परिभाषीकरण के पश्चात इसमें कारणों तथा कार्य कारण संबंधों में पूर्व चिंतन कर लिया जाता है, अर्थात अमुक समस्या का यह कारण हो सकता है, ये निश्चित करने के पश्चात ही उसका परीक्षण प्रारंभ किया जाता है। इस संदर्भ में परिकल्पना को व्याख्या प्रदान करने वाले अनंतिम कथन की भांति भी माना जाता है। अगला है आंकड़ों का तृतीयक स्रोत है। तो क्या होगा? प्राथमिक एवं द्वितीयक दोनों स्रोतों से जानकारी प्राप्त करना तृतीयक स्रोत होगा। क्या होता है इसमें? जब आंकड़ों के संबंध में प्राथमिक और द्वितीयक स्रोतों से जानकारी प्राप्त की जाती है तो उसे आंकड़ों का तृतीयक स्रोत कहते हैं। जहां प्राथमिक स्रोत में वास्तविक समय के साथ स्थिति पर उपलब्ध आंकड़ों को शामिल किया जाता है, वहीं द्वितीयक आंकड़ों में किसी अन्य माध्यम से प्राप्त किए गए आंकड़ों को शामिल किया जाता है। इस प्रकार प्राथमिक एवं द्वितीयक स्रोतों से प्राप्त जानकारी को तृतीयक स्रोत कहते हैं। अगला है निम्नलिखित सूची से गुणात्मक शोध की विशेषताओं को पहचानिए। तो क्या होता है? प्रयोजनमूलक कथनों एवं शोध प्रश्नों का निर्माण करना, व्यापक तरीके से प्रयोजनमूलक एवं शोध प्रश्नों को बताना, व्यक्तियों के एक लघु समूह से शब्दों के आधार पर आंकड़े एकत्रित करना गुणात्मक शोध का बोल रहा है। <clears throat> अंकीय आंकड़ों का संग्रहण और सांख्यिकी विश्लेषण, और क्या है, पाठ्य विश्लेषण का उपयोग करना और परिणामों से व्यापक अर्थ की व्याख्या करना। तो इसमें क्या हो जाएगा? इसमें व्यापक तरीके से प्रयोजनमूलक एवं शोध प्रश्नों को बताना और व्यक्तियों के एक लघु समूह से शब्दों के आधार पर आंकड़े एकत्रित करना हो जाएगा। और क्या होगा? पाठ्य विश्लेषण का उपयोग करना। हम्म हाँ ठीक है। क्या इसमें गुणात्मक शोध कई अलग शैक्षिक विषयों में नियोजित एवं पारंपरिक रूप से सामाजिक विज्ञान, परंतु साथ ही बाजार अनुसंधान और अन्य संदर्भों से भी संबंधित जांच की विधि है। गुणात्मक विधि शोध में न केवल क्या, कहाँ व कब की छानबीन की जाती है, बल्कि क्यों और कैसे का उत्तर भी खोजा जाता है। इसलिए इससे विस्तृत नमूनों की बजाय अक्सर छोटे स्तर पर संकेंद्रित नमूनों की आवश्यकता होती है।
गुणात्मक शोध विधि केवल विशिष्ट अध्ययन के मामलों पर जानकारी प्रदान करती है और इसके अतिरिक्त कोई भी सामान्य निष्कर्ष परिकल्पनाएं मात्र हैं। यह पाठ विश्लेषण का उपयोग करते हुए परिणामों से व्यापक अर्थ की व्याख्या करने हेतु जाना जाता है। अब यह गद्यांश है, गद्यांश को देखते हैं। 1970 के दशक में मीडिया को जिस बात से कठिनाई थी कि वह कदाचित स्वतंत्रता में परिवर्तन थी जिसके संकेत मिल रहे थे। सदियों से पत्रकार जिस आधार पर कार्य कर रहे थे वह था नकारात्मक स्वतंत्रता अथवा बाहरी नियंत्रण से स्वतंत्रता, परंतु अचानक जिस ओर महत्व दिया जाने लगा वह थी सकारात्मक स्वतंत्रता, जो कतिपय पूर्व निर्धारित लक्ष्यों के अनुसरण हेतु स्वतंत्रता थी। यह नवीन सामाजिक उत्तरदायित्व एक विचारधारा पर आधारित था जो नकारात्मक स्वतंत्रता को उसी प्रकार अपर्याप्त एवं अप्रभावी मानता था जैसे लोगों से कहा जाए कि वे टहलने के लिए स्वतंत्र हैं, पर इस बात को पहले सुनिश्चित किए बिना कि वे अपंग नहीं होंगे। समुचित साधन के साथ मानवीयता प्रदान करने की क्षमता सरकार से अधिक और किसमें हो सकती है। सरकार जहाँ यहाँ तक कि लोकतांत्रिक सरकार को भी सामाजिक उत्तरदायित्व के अनुगामी उस शक्ति के रूप में देखते हैं जो स्वतंत्रता के प्रभावी कार्यान्वयन की गारंटी दे सकती है, परंतु इससे उन प्रेक्षकों की नाराजगी कम नहीं होती जो सामाजिक दायित्व को अधिकारवादिता का केवल थोड़ा सा छद्म मान, रूप मानते हैं। इस सिद्धांत के सर्वाधिक मुखर आलोचक मीडिया दार्शनिक जॉन मेरिल हैं। उनके अनुसार यह कहना है कि विचारों का बहुत सरकार द्वारा अधिदेशित हो हास्यास्पद है। उनका कहना है कि पत्रकारों को अपना समाचार तैयार करने एवं संपादकीय निर्णयों की अपनी क्या स्वतंत्रता अवश्य बनाए रखनी चाहिए। मेरिल ने आगे लिखा है कि मीडिया में सुधार चाहने वाले बाह्य समूहों द्वारा अच्छी मंशा से किए गए प्रयास भी स्वहितान्वेषी होते हैं तथा ये अपरिहार्यता पत्रकारों की स्वायत्तता को न्यून बनाते हैं। इससे मीडिया की स्वायत्तता के बारे में प्रश्न उठता है। तो पहला है पत, पहला क्वेश्चन है इसका, पहले पत्रकारों के कार्य करने का क्या आधार होता था? तो क्या होता था? बाह्य दबाव से मुक्ति होती थी इन लोगों का। ठीक है। <clears throat> क्या होता है इसमें? पहले पत्रकारों के कार्य करने का आधार बाह्य दबाव से मुक्त होकर निष्पक्ष एवं स्वतंत्र रूप से अपना कार्य करना था, परंतु आज का परिदृश्य बिल्कुल अलग नजर आता है, जहां मीडिया राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक स्वायत्तता से नकारात्मक रूप से प्रभावित नजर आती है। अतः विकल्प सी सही चिन्हित है। सकारात्मक स्वतंत्रता का अर्थ है क्या है? यह है कतिपय निर्धारित लक्ष्यों का अनुसरण जो होता है वो सकारात्मक स्वतंत्रता होती है। कतिपय निर्धारित लक्ष्यों का अनुसरण, ठीक है। और सकारात्मक स्वतंत्रता का अर्थ कतिपय निर्धारित लक्ष्यों का अनुसरण है। यह वह स्वतंत्रता है जिसमें व्यक्ति किसी सकारात्मक कार्य के लिए बंधनों से परे जाकर सामाजिक उत्तरदायित्व का कार्य करता है। साथ ही साथ इस स्वतंत्रता में कुछ निर्धारित लक्ष्यों के अनुसरण में कार्य किया जाता है। अगला है, लोग मीडिया के सामाजिक सामाजिक उत्तरदायित्व के पहलू को मानते हैं, तो क्या मानते हैं ये? अधिकारवादिता, सामाजिक सामाजिक उत्तरदायित्व के पहलू को।
क्या है इसमें? प्रश्नगत गद्यांश के अनुसार कुछ लोग मीडिया के सामाजिक उत्तरदायित्व के पहलू को अधिकारवादिता मानते हैं। जहां मीडिया का कार्य सही सूचनाएं प्रसारित करना है, वहीं मीडिया का सामाजिक दायित्व यह है कि वह निष्पक्ष होकर सही तथ्यों की सच्चाई को सामने लाए। सामाजिक उत्तरदायित्व के साथ ही साथ लोकतांत्रिक व्यवस्था की स्थापना करना भी मीडिया का उत्तरदायित्व है। कहते हैं ना, चौथा स्तंभ कहलाता है ये। जॉन मेरिल के अनुसार मीडिया में सुधार लाना क्या होता है? स्वहितान्वेषी है। और क्या, जॉन मेरिल के कथनानुसार मीडिया में सुधार लाना स्वहितान्वेषी है। सुधार लाना अपरिहार्यता पत्रकारों की स्वायत्तता को न्यून बनाते हैं। जॉन मेरिल का यह कथन व्यवहारिक नजर आता है। उनके अनुसार मीडिया में सुधार चाहने वाले बाह्य समूहों द्वारा अच्छी मंशा से किए गए प्रयास भी स्वहितान्वेषी होते हैं। अगला है, इस गद्यांश में किसका समीक्षात्मक विश्लेषण किया गया है? तो कि, किसमें? मीडिया के सामाजिक सामाजिक उत्तरदायित्व के सिद्धांत का। क्या इसमें? प्रस्तुत गद्यांश में मीडिया के सामाजिक उत्तरदायित्व के सिद्धांत का समीक्षात्मक विश्लेषण किया गया है, जहां उनके स्व नियमन, स्वतंत्र, निष्पक्षता एवं स्पष्टता आदि पक्षों को विशेष रूप से इंगित किया गया है। अगला है, मीडिया से होने वाले मनोरंजन से समाज के सांस्कृतिक स्तर में वृद्धि नहीं होती है। हाँ, मीडिया से होने वाले अधिकांश मनोरंजन पलायनवाद को बढ़ावा देता है, ना कि अंतर्वस्तु की गुणवत्ता को। तो ए सही है और व्याख्या भी कर रहा है, क्योंकि मीडिया में होने वाले मनोरंजन से समाज की सांस्कृतिक स्तर में वृद्धि नहीं होती है। वास्तविकता यह है कि इस मनोरंजन से सामाजिक परिवर्तन होते तो दिखाई देते हैं, किंतु सांस्कृतिक नहीं, क्योंकि संस्कृति का निर्माण मानव निर्मित भौतिक वस्तु और परंपरा से होता है। साथ ही साथ यह बहुत अभौतिक संकल्पनाओं से भी संबंधित होता है। <clears throat> तर्क भी सही है। क्या है इसमें? क्योंकि इसमें कहा गया है कि मीडिया से होने वाले अधिकांश मनोरंजन पलायनवाद को बढ़ावा दे देता है, न कि अंतर्वस्तु की गुणवत्ता को। विज्ञापन व मनोरंजन व्यक्तियों की वस्तु स्थिति से साम्यता नहीं बिठाते, अतः पलायनवाद को बढ़ावा मिलता है। अगला है, रंगों के माध्यम से संप्रेषण का परिणाम हो सकता है, तो क्या हो सकता है? सौंदर्यपरक और सांस्कृतिक संकेत। क्या हो सकता है? सौंदर्यपरक और सांस्कृतिक संकेत रंगों के माध्यम से। <clears throat> इसमें क्या होता है? डी होगा इसका आंसर, तो ठीक है। रंगों के माध्यम से संप्रेषण का परिणाम सौंदर्यपरक संकेत और तथा सांस्कृतिक संकेत के रूप में हो सकता है। इस तरह का संप्रेषण अशाब्दिक होता है। उल्लेखनीय है कि ये रंग बहुत से अर्थों, विषयों, मुद्दों और घटनाओं को स्वतः ही व्यक्त कर देते हैं। रंगों के माध्यम से संप्रेषण के लिए प्रायः रंग विधा का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, संप्रेषण प्रक्रिया में संकेत किससे अर्थ प्राप्त करते हैं? तो किससे करते हैं? डिकोड अंतर संबंधों के नेटवर्क से, ठीक है, अंतर संबंधों के नेटवर्क से।
इसमें क्या होता है कि संप्रेषण प्रक्रिया में संकेत अंतर संबंधों के नेटवर्क से अर्थ प्राप्त करते हैं। संप्रेषण प्रक्रिया के संप्रेषक के साथ साथ संप्रेषण के माध्यम से प्रापक या लक्ष्य समूह की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। यदि इसमें परिवर्तन होता है तो संप्रेषण की प्रक्रिया में भी परिवर्तन हो जाता है। संप्रेषण प्रक्रिया में संप्रेषक अपना संदेश संचार माध्यम द्वारा पहुँच द्वारा प्राप्ति स्थल तक पहुंचाता है। अर्थात यह है, यहाँ चार तत्व महत्वपूर्ण अंतःक्रिया करते हैं, संप्रेषक, संदेश, माध्यम, प्रापक। संप्रेषण की भाषा में यह भी शामिल है। क्या है? आ, सामाजिक जगत। क्या होता है इसमें? संप्रेषण की भाषा में सामाजिक जगत भी शामिल होता है। इसके संप्रेषण की, जिसके संप्रेषण की भाषा में महत्वपूर्ण भूमिका होती है। यह अभिव्यक्ति का साधन है जिसमें लोगों में विचारों का आदान प्रदान होता है। यह मौखिक कूट होता है। संप्रेषण कक्षा में छात्र को अपनी कल्पना, सृजनात्मकता विकसित करने का पर्याप्त अवसर प्रदान करता है। अगला है कक्षा के अंतर्गत गुणांक संप्रेषण है। कौन सा है? अंतर्निहित होता है गुणांक संप्रेषण। क्या होता है इसमें? कक्षा के अंतर्गत गुणा गुणार्थक या गुणांक संप्रेषण अंतर्निहित है। इसको क्या बोलते हैं? कॉनो कॉनोटेटिव कम्युनिकेशन अंतर्निहित है। कक्षा में संप्रेषण कार्य सतही अर्थ के स्तर पर होता है जिसमें छात्रों द्वारा सफलतापूर्वक अधिगम किया जा सके। संप्रेषण प्रयोजनमूलक और व्यवहारिक होता है, अर्थात कक्षा संप्रेषण के दौरान सूचना का प्रेषण उद्देश्यों को ध्यान में रखकर किया जाता है तथा शिक्षार्थी के अनुकूल होता है, जो कि एक गत्यात्मक प्रक्रिया है। तो ये ट्वेंटी क्वेश्चन हम लोगों ने कंप्लीट कर लिए हैं। आगे मैथ के क्वेश्चन हैं। इसके बाद जो पर्यावरण और आई आईसीटी से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कर लेंगे ऐड। और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिए, शेयर करिए और तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार।